है एसी एफ ओफ वन फॉर फॉर वन एट जीरो वन नाइन टू बाइ डिविजन मेथड कैसे फाइंड करें अभी हम सेखेंगे इस वीडियो को पुरा देखिए दोस्तों आप क्या करो पहले टू नंबर्स को एक साथ ले लो इनका से फाइंड कर उसके बाद इसके साथ हम कु वन फॉर फॉर कर डिवैड करेंगे इस पर दिखाए देरा आपका वन टाइम चला गया एक उधार देगा यहां पर इच्छे आ गया यहां पर तीन आ गया यहां जिरू आ गया देखिए थर्टी सिक्स का इसमें डिवैड करना है यह महत्पुन बात है ओके यहां रुको थ कितने टाइम जाएगा इसका कैसे आडिया लगए बिल्कुल सिंपल सा तरीका है यहां पर देखो इसकी फ़र्स्ट टू डिजिट ले लो इसका ले लो इसको देखिए हम फोर से मुल्टिप्लाइब करते हैं तो आपका कितना रहा रहा है 12 आता है ठीक है जो कि इसे जस्ट चोटा है तो इसको हम फोर से डिवाइड करके देखते हैं कि आपका कितने टाइम होता है दीखिए से चुक चुईस होता है दो के रिच चला गया और यह एक सुट चमाल इसा आगया आपको आपको पता लग गया कि यह कितना आसान तरीका है कि ऐसे हम आईडिया लगा सकते है और आपका आइडिया काम कर गया यहां पर जिस नंबर से यह कंप्लीट डिवाइड हो गया जिस नंबर से आपका प्रोसेस कंप्लीट हुआ वह आपका से बनता है तो इन दोनों का सेफ कितना आ गया है अपका 36 निकल कर आया है अब देखिए क्या करना है ध्यान से चुन इसका complete divide हो गया तो मतलब आपका यही है complete divide नहीं हो तो मतलब जिस नंबर से complete divide होगा फिर तिनों का वही आपका SCF बनेगा देखिए कितने टाइम जाएगा इसको हम 6 से गुणा करते हैं तो यहां 36 आएगा तीन 18 तीन 21 वह जाएग ज्यादा यही नहीं पांच का सेटिंग बेट ताइम चीक है तो पांच से गुणा किया तो यहां 30 आ गया तीन चला किया करी 15 और 18 ओके तो यहां आ गया दो यहां गया एक फिर आपका इसमें डिवाइड होगा 36 पर देखे बारा किवाइड कर् likelihood कितनी ताइम होता आपका 3 Taim होता है Remender is 0 आगया किस पर complete डिवाइड होगा ऑपका 12 पर गुणा है